Hello friends, welcome to our official channel the goal achiever. मैं रामकुमार खान आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब के official channel the goal achiever में। जी हां फ्रेंड्स, IBPS CLERK के प्रीलिम्स के सारे एग्जाम्स जो है वो कंडक्ट करवा लिए गए हैं, सारे शिफ्ट के एग्जाम्स कंडक्ट हो चुके हैं और most awaited video prelims expected cutoff को लेकर मैं आप लोग के सामने हाजिर हूँ। इसमें हम लोग state wise vacancies previous year क्या थी, इस साल क्या है और क्या कटअप जाने की चांसेस हैं, कैटेगरी वाइज बात करेंगे और SECTIONAL CUTOFF क्या होगी इंग्लिश की, क्वांट की और रीजनिंग की, GOOD ATTEMPT किसको मानेंगे और RESULT DATE कब तक आने की संभावना है और IBPS CLERK के कंफर्म मेंस का डेट क्या रहेगा, सारी बातें हम लोग इस वीडियो में करेंगे। तो अंतिम तक आप लोग बने रहें और I hope आप लोगों को पसंद आएगा ये वीडियो। काफ़ी एनालाइज करने के बाद ही आप लोग के सामने मैं वीडियो लाता हूँ, स्पेशली कटअप से रिलेटेड। तो चलिए हम लोग आज का सेशन स्टार्ट करते हैं और स्टेट वाइज हम लोग जानते हैं कि क्या कटअप रह सकती है। सबसे पहले बात करूं आंध्र प्रदेश की, और मैं एक बात बताना चाहूंगा कि कटअप जो है लगभग हर स्टेट में जनरल की, ईडब्ल्यूएस की और ओबीसी की लगभग सेम रहती है। थोड़ा सा अंतर ही देखने को मिलता है, ज़्यादा अंतर नहीं देखने को मिलता है स्पेशली क्लरिकल एग्जाम्स में। और एससी एसटी जो भी हमारे व्यूअर्स हैं, हमारे दोस्त हैं, वो तीन और चार नंबर जनरलाइज्ड जो कटअप मैं प्रिडिक्ट कर रहा हूं, जनरल से चार पांच नंबर आप लोग अपना माइनस करके आप लोग जान सकते हैं कि लगभग उसी के आसपास आपकी कटअप जाएगी। तो आंध्र प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो 2020 में काफ़ी कम वैकेंसीज थी। सबसे पहले मैं बता दूं कि जब नोटिफ और मैंने जो वैकेंसीज की कंपैरिजन की है, कंपेयर किया है, तो सबसे पहले मैं कंपैरिजन की बात करूं तो 2020 में जब नोटिफिकेशन आया था तब से और 2021 में जो नोटिफिकेशन आया था तब से मैंने कंपैरिजन किया है। और जो इंक्रीज वैकेंसीज होता है, जनरली देखा जाता है कि इंक्रीज जो वैकेंसीज होती है वो प्रीलिम्स के रिजल्ट आने के बाद ही इंक्रीज की जाती है वैकेंसीज को। और दूसरी बात कि आपको अगर रिजल्ट से पहले इंक्रीज कर दी जाएगी वैकेंसीज तो आपके जो कटअप है इस जो मैं प्रिडिक्ट कर रहा हूं उससे भी कम जाने के चांसेस हैं, यानी कि उससे भी कम। अगर मैं आंध्र प्रदेश की 72 प्रिडिक्ट करता हूं तो अगर इंक्रीज होती है प्रीलिम्स रिजल्ट के पहले वैकेंसीज ऐड होती है तो आपकी जो कटअप है इससे भी हो सकता है कि ये या तो इसके आसपास रहे या तो इससे भी कम चली जाए। क्योंकि एक्चुअली क्या हुआ था 2020 में जो जब नोटिफिकेशन आया था तो दो बार फिर नोटिफिकेशन, एक तो 1500 वैकेंसीज आई, फिर बढ़ाकर पच्चीस कर दी गई और जो बाद में फाइनल वैकेंसी जो देखने को मिला वो लगभग 5000 के लगभग 4799 यानी कि 4799 के आसपास देखने को मिला। तो लगभग 3517 वैकेंसीज एड ऑन हुई थी। और इस बार जो नोटिफिकेशन आया वो उस समय टोटल वैकेंसीज 7855 वैकेंसीज थी, जो इस बार अप्रॉक्स 5 से 6000 बढ़ने की चांसेस है, यानी कि आपका जो फाइनल वैकेंसीज होगा वो 12000 से 13000 के बीच रहेगी। तो ये काफ़ी गुड न्यूज है। और अगर प्रीलिम्स के रिजल्ट से पहले यानी कि विद इन 15 डेज अगर बैंक एड ऑन कर लेती है, यानी कि पंजाब नेशनल बैंक पीएनबी काफ़ी ऐड करती है हर साल, अगर वो ऐड कर लेती है तो प्रीलिम्स की जो कटअप है वो पहले से भी, मतलब जो मैं प्रिडिक्ट कर रहा हूं वो उससे भी कम जाएगी, या उसके बराबर या उसके कम जाएगी। तो आंध्र प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो 2020 में 85 वैकेंसीज थी, ओवरऑल वैकेंसी सभी कैटेगरी को मिलाकर टोटल वैकेंसीज 85 थी। 2021 में बढ़कर 387 हो गई, यानी कि तीन सौ सतासी वैकेंसीज हो गई। तो वैकेंसी में काफ़ी इंक्रीज देखने को मिला और यहाँ का जो कटअप है वो 72 से 75 के बीच में लाई करेगा। और अगर आप जो भी ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी जो भी हमारे व्यूअर्स हैं, अगर जनरल की कटअप में 72 बोल रहा हूं तो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस इसी के आसपास रहेगी और एससी एसटी जो है इससे 3-4 नंबर यानी कि 65 के आसपास आपको देखने को मिलेगी। ये आप लोग अपना कैलकुलेशन कर लेंगे। नेक्स्ट अरुणाचल प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो अरुणाचल प्रदेश में पिछले ईयर 2020 में एक वैकेंसीज थी, ओनली वन वैकेंसीज थी जो बहुत कम थी, और जो 2021 में 13 वैकेंसीज है, यानी कि ज़्यादा इंक्रीज देखने को नहीं मिला। तो यहाँ का जो कटअप है वो 73 से 76 के बीच में आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट अगर असम की बात करूं तो प्रीवियस ईयर यानी कि 2020 में 24 वैकेंसीज थी और जो 2021 में बढ़ी है वैकेंसीज 191 वैकेंसीज है। और यहाँ का एक्चुअली क्या है, असम और नॉर्थ ईस्ट में काफ़ी वेरिएशंस कटअप में देखने को नहीं मिलता, तो यहाँ का कटअप जो है 64 से 67 जनरल की कटअप यहाँ आपको देखने को मिलेगी, इसी बीच में आपकी लाई करेगी। अगर वैकेंसीज एड ऑन होगी तो लगभग 64 के आसपास या उससे कम भी आपकी काफ़ी चांसेज है कि कटअप जाए। हालांकि एग्जाम्स का लेवल काफ़ी ईजी था तो कटअप, और मैं बताना चाहूँगा कि बहुत बच्चे कहेंगे कि एग्जाम का लेवल तो काफ़ी इजी था तो आप इतना इससे भी ज़्यादा कटअप जा सकती है। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि पिछले साल जो है वैकेंसीज बहुत कम थी, इसलिए कटअप थोड़ी हाई गई थी। तो इस बार पेपर लेवल ऑफ जो एग्जाम था वो इजी हुआ और वैकेंसीज ज़्यादा हैं तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, उसी के आसपास आपको कटअप देखने को मिलेगी। तो असम की अगर मैं बात करूं तो 64 से 67 के बीच में आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट बिहार, बिहार की अगर मैं बात करूं तो पिछले साल बहुत कम वैकेंसीज थी, 95 वैकेंसीज थी, जो इस बार 2021 में जब नोटिफिकेशन रिलीज किया गया तो 300 वैकेंसीज देखने को मिली थी। और काफ़ी चांसेस हैं कि यहाँ पे वैकेंसीज काफ़ी बढ़ेंगी, क्योंकि पिछले साल भी बिहार में काफ़ी एड ऑन किया गया था वैकेंसीज, लगभग 200 के लगभग वैकेंसीज बढ़ी थी। तो इस बार पीएनबी अगर ऐड करती है तो ये भी 500 के प्लस ही बिहार में जाएगी वैकेंसीज। तो अगर प्रीलिम्स से पहले, प्रीलिम्स रिजल्ट से पहले अगर वैकेंसी ऐड हो जाती है तो 70 से 73 ये जो मेरा जनरल का कटअप है, जो अगर एड ऑन नहीं होगी तो 70 से तिहत्तर के बीच आपको देखने को मिलेगी 70 से 73 के बीच देखने को मिलेगी। अगर ऐड हो जाती है वैकेंसी, क्योंकि 2019 में क्या हुआ था, प्रीलिम्स के रिजल्ट से पहले ही पंजाब नेशनल बैंक ने काफ़ी वैकेंसीज ऐड कर दी थी, जिसके कारण और बिहार में काफ़ी ऐड की थी पंजाब नेशनल बैंक ने वैकेंसीज, तो पीएनबी के ऐड होने के कारण बिहार में क्या हुआ था, जनरल का कटअप मात्र 65 गया था, जो काफ़ी शॉकिंग था, क्योंकि यहाँ पे वैकेंसीज काफ़ी ऐड की गई थी। इसलिए अगर ऐड होती है विद इन 15 डेज, अगर यानी कि रिजल्ट आने से पहले अगर ऐड हो जाती है, तो आपको इसकी जो कटअप है वो हो सकता है कि 70 से नीचे भी देखने को मिल सकती है। मैं फिर कहना चाहूँगा, पिछले साल वैकेंसीज कम थी और और इसलिए आपकी जो कटअप है वो 71 गई थी, लेकिन इस बार वैकेंसीज बढ़ी हैं तो और पेपर लेवल भी ठीक था, इजी टू मॉडरेट था, तो इसलिए आपका जो कटअप है उसमें ज़्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिलेगा। तो जनरल की कटअप में बिहार के लिए 70 से 73 के बीच में जाने के काफ़ी चांसेस हैं। नेक्स्ट छत्तीसगढ़ की अगर मैं बात करूँ तो 18 वैकेंसीज थी पिछले ईयर, जो बढ़कर 111 वैकेंसीज हो गई इस साल, और यहाँ का कटअप जो है 69 से 72 के बीच में देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट अगर चंडीगढ़ की बात करूं, हम हम लोग एक लाइन से सारे स्टेट के बारे में बात करेंगे। I hope आप लोगों को पसंद आ रहा हो। चंडीगढ़ में बात करूं तो 2020 में मात्र 8 वैकेंसीज थी और इस बार यहाँ पे 33 वैकेंसीज हो गई है, ज़्यादा इंक्रीज देखने को नहीं मिला। तो यहाँ की जो वैकेंसी कटअप है वो 72 से 75 के बीच में लाई करेगा, अप्रॉक्स 74 के आसपास यहाँ देखने को आपको मिल सकती है। दिल्ली की बात करूं तो दिल्ली में पिछले साल 93 की वैकेंसी थी, यानी कि तिरानवे वैकेंसी थी, जो बढ़कर 2021 में 318 वैकेंसीज हो गई, 318 वैकेंसीज। काफ़ी वैकेंसीज यहाँ पे इंक्रीज हुई हैं। तो यहाँ का जो कटअप है वो तिहत्तर से छिहत्तर के बीच में, लगभग 75 के आसपास आपको देखने को मिलेगा, 73 से 76 के बीच में लाई करेगा। नेक्स्ट गोवा, गोवा की अगर मैं बात करूं तो पिछले साल 2020 में मात्र 25 वैकेंसीज थी, जो इस साल बढ़कर उनसठ यानी कि 59 वैकेंसीज हो गई हैं, और यहाँ का जो कटअप है वो 58 से 62 के बीच में लाई करेगा। नेक्स्ट गुजरात की अगर मैं बात करूं तो 139 वैकेंसीज थी पिछले ईयर, जो बढ़कर 2021 में जब नोटिफिकेशन रिलीज किया गया 395 वैकेंसीज हो गई। यहाँ का कटअप जो है 69 से 72 के बीच में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट लगभग गुजरात की अगर मैं बात करूं तो, तो 68 69 ही यहाँ की इस बार कटअप जाएगी, उससे ज़्यादा नहीं जाएगी। नेक्स्ट हिमाचल प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो पिछले ईयर 45 वैकेंसीज थी, जो 2021 में 113 वैकेंसीज हो गई। यहाँ का कटअप 70 से 73 के बीच में जाने के काफ़ी चांसेस है। आप मान सकते हो कि 71 72 यहाँ की कटअप देखने को मिलेगी।
नेक्स्ट हरियाणा की अगर मैं बात करूँ तो पिछले साल बहत्तर वैकेंसीज थी, जो इस बार इंक्रीज होकर 133 वैकेंसीज हो गई हैं और यहाँ का कटअप जो है 71 से 74 के बीच में देखने को मिल सकता है। मैं आपको बताना चाहूँगा, मैंने जनरलाइज्ड लेवल ऑफ एग्जाम, लोगों के एक्यूरेसी, लोगों के अटेम्प्ट्स और नंबर ऑफ वैकेंसीज सारे को अच्छे से एनालाइज किया है, तभी आप लोगों के सामने मैं कटअप लेकर आया हूं। तो आप लोग इसको मान के चले और जिन्होंने भी 70 प्लस भी अगर अटेम्प्ट किया है तो वो मेंस की तैयारी जरूर करें। नेक्स्ट, अगर हरियाणा के बाद मैं झारखंड की बात करूं तो 2020 में 67 वैकेंसी वैकेंसी थी, जो बढ़कर 111 वैकेंसीज हो गई है। लगभग ओवरऑल ऑल स्टेट में इस बार वैकेंसीज इंक्रीज हुई हैं और इसलिए आपका जो कटअप है वो भी थोड़ा सा चेंज रहेगा, ज़्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिलेगा। तो इसके जो कटअप है इस बार 72 से 75 के बीच में लाई करेगी। नेक्स्ट, जम्मू एंड कश्मीर की अगर मैं बात करूं, पिछले साल सात वैकेंसीज थी, इस बार 26 वैकेंसीज हैं। यहाँ का कटअप 75 से 78 के बीच में, यानी कि 75 से 78 के बीच में आपको देखने को मिल सकता है। कर्नाटक की बात करूं तो पिछले ईयर 221 वैकेंसीज थी, जो इस बार बढ़कर 454 वैकेंसीज हो गई। यहाँ आपको 63 से 66 के बीच में कटअप जो है देखने को मिल सकता है। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे 64 के अराउंड कर्नाटक में देखने को मिलेगी कटअप। केरल की बात करूँ तो 120 वैकेंसीज थी पिछले साल, 120, जो काफ़ी कम वैकेंसीज थी। इस बार भी ज़्यादा इंक्रीज नहीं देखने को मिला केरल में, 194 वैकेंसीज ही है। तो यहाँ का कटअप जो है थोड़ा सा हाई जा सकता है, 75 से 78 के बीच में आपको देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश की बात करूं तो 2020 में 104 वैकेंसीज थी, जो इस बार बढ़कर 389 वैकेंसीज हो गई और और भी वैकेंसीज बढ़ेंगी, इसके काफ़ी चांसेस है, 110% वैकेंसीज इंक्रीज होंगी और यहाँ का कटअप जो है 74 से 77 के बीच में देखने को मिल सकता है। अगर वैकेंसीज रिजल्ट से पहले इंक्रीज की कर दी जाती हैं तो इसमें और भी डिक्लाइन यानी कि कटअप में और भी कमी देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट महाराष्ट्र की अगर मैं बात करूं तो पिछले साल 371 वैकेंसीज थी, जबकि देखा जाता है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है महाराष्ट्र में देखने को मिलती है। महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, इन सब ये ऐसे स्टेट हैं जहां पे नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है काफ़ी देखने को मिलती है। तो महाराष्ट्र में 371 थी पिछले साल, 2021 में बढ़कर 882 वैकेंसीज हो गई, यानी कि आठ सौ वैकेंसीज। वैकेंसीज में काफ़ी इंक्रीज देखने को मिला है। तो यहाँ का कटअप जो है 67 से 70 के बीच में देखने को मिलेगा। मेरे अकॉर्डिंग 67 के आसपास आपको देखने के काफ़ी चांसेस हैं कि आपको 66, 67 देखने को मिले महाराष्ट्र की जनरल की कटअप। ओडिशा की अगर मैं बात करूं तो पिछले साल मात्र छियासठ वैकेंसीज थी, 66 वैकेंसीज जो इस बार बढ़कर 302 हो गई 302 वैकेंसीज हो गई और काफ़ी वैकेंसीज इंक्रीज हुई हैं तो यहाँ का कटअप जो है 72 से 75 के बीच में देखने को मिल सकता है। और अगर वैकेंसीज इंक्रीज होती हैं तो हो सकता है 70 के आसपास यहाँ देखने को आपको मिले। नेक्स्ट पंजाब की अगर मैं बात करूँ तो 162 वैकेंसीज थी 2020 में, जो इस बार बढ़कर 402 वैकेंसी यानी कि 402 वैकेंसीज देखने को मिली। और यहाँ का कटअप जो है चूँकि वैकेंसीज काफ़ी इंक्रीज हुई हैं तो ज़्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिलेगा। 73 के आसपास यहाँ की कटअप देखने को मिलेगी आपको। 72 से 75 के बीच में आपको कटअप देखने को मिलेगा पंजाब का। नेक्स्ट राजस्थान की अगर मैं बात करूँ तो पिछले साल काफ़ी कम वैकेंसीज थी। 68 वैकेंसीज थी, जो बढ़कर 142 इस साल हो गई है, यानी कि 142 ज़्यादा इंक्रीज देखने को नहीं मिला 2021 में। तो यहाँ का कटअप थोड़ा हाई हो सकता है 75 से 78 के बीच में देखने के आपको मिल सकते हैं। नेक्स्ट अगर तमिलनाडु की बात करूँ तो पिछले साल दो सौ उनतीस वैकेंसीज थी। तमिलनाडु भी एक ऐसा स्टेट है जहाँ पे नंबर ऑफ़ वैकेंसीज काफ़ी देखने को मिलती है। तो 2021 में यहाँ पर 843 यानी कि 843 वैकेंसीज देखने को मिली। तो यहाँ का कटअप थोड़ा सा कम जाएगा कंपेयर टू अदर स्टेट्स। तो यहाँ पे 67 से 70 के बीच में आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे 64 या 65 ही देखने को मिलेगी। नेक्स्ट अगर तेलंगाना की बात करूँ तो पिछले साल 62 वैकेंसीज थी, जो बढ़कर 333 वैकेंसीज हो गई। पिछले साल के कंपैरिजन में यहाँ काफ़ी इंक्रीज देखने को मिला और यहाँ का कटअप जो है 70 से 73 के बीच में जाने के चांसेस हैं। नेक्स्ट उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा स्टेट है। पिछले साल यहाँ पे काफ़ी कम वैकेंसीज देखने को मिली थी 259 वैकेंसीज देखने को मिली थी, जो इस बार बढ़कर एक हज़ार उनचालीस यानी कि 1039 वैकेंसीज देखने को मिली। और यहाँ पे काफ़ी मात्रा में यानी कि वह मतलब वैकेंसीज जो है ऐड होने वाली है। पीएनबी ने सुनने में आया है कि पीएनबी काफ़ी वैकेंसीज ऐड करेगी। I hope कि पीएनबी प्रीलिम्स के बाद आ, से पहले अगर रिजल्ट क्या बोलते हैं सॉरी वैकेंसीज अगर ऐड कर देती है तो काफ़ी रियायत होगी स्टूडेंट्स के लिए और कटअप जो है इसमें काफ़ी डिक्लिनेशन देखने को मिलेगा। तो जनरल की कटअप की अगर मैं बात करूँ तो उत्तर प्रदेश में 70 से 73 के बीच में आपको देखने को मिल सकता है। I hope कि 73 के आसपास ही आपको देखने को मिलेगी उत्तर प्रदेश में कटअप। उत्तराखंड की अगर मैं बात करूँ तो उत्तराखंड में काफ़ी कम वैकेंसीज थी पिछले साल भी और इस बार भी है। तीस तीस वैकेंसीज थी 2020 में, जो इस बार बढ़कर 58 मात्र 58 वैकेंसीज है। यहाँ के कटअप जो है 76 से 79 के बीच में देखने को मिलेगा। हर बार यहाँ का कटअप लगभग हाई ही रहता है। वेस्ट बंगाल वेस्ट बंगाल पिछले साल 2020 में एक सौ इक्यावन वैकेंसीज थी 151 वैकेंसीज थी, फिर भी यहाँ पे कटअप पिछले बार काफ़ी अचंभित करने वाला था कि पिछले साल यहाँ पे कटअप काफ़ी कम गया था, 61.50 या 62 के लगभग 61.50 गया था। इस बार वैकेंसीज यहाँ पे काफ़ी बढ़ी हैं, 516 यानी कि 516 वैकेंसीज हो गई हैं वेस्ट बंगाल में। और यहाँ का जो कटअप है वो 61 तो नहीं जाएगा, थोड़ा इंक्रीज देखने को मिलेगा। मेरे अकॉर्डिंग 68 से 71, 70, 69 टू 72 के बीच में है, तो लेकिन मेरे अकॉर्डिंग 67, 68 यहाँ की कटअप देखने को आपको मिल सकती है वेस्ट बंगाल की। त्रिपुरा की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे कटअप 60 से 63 के बीच में आपको देखने को मिलेगी और काफ़ी चांसेस है। यहाँ नॉर्थ ईस्ट में ज़्यादा वेरिएशंस कटअप में देखने को नहीं मिलता हर साल, तो 60 से 63 के बीच में आप इसको मान सकते हैं। सिक्किम की बात करूँ तो सेम जनरल की कटअप 60 से 63 के बीच में आपको देखने को मिल सकती है। सबसे और SECTIONAL CUTOFF की बात करते हैं अब। सबसे पहले ओवरऑल अटेम्प्ट की बात करूं तो अगर मैं सबसे पहले बताना चाहूंगा, जो भी बच्चे जिनका भी अगर 70 प्लस अटेम्प्ट है, जिन्होंने भी 70 प्लस अटेम्प्ट किया है, वो डेफिनेटली मेंस की तैयारी करें। अगर आपकी एक्यूरेसी 100% एक्यूरेसी है, अगर 90% भी है तो भी मैं कहूंगा कि आप मेंस की तैयारी करें। क्यों? क्योंकि अगर प्रीलिम्स के रिजल्ट से पहले काफ़ी वैकेंसीज अगर ऐड हो जाती है, जैसा कि आपको फाइनेंस मिनिस्ट्री ने भी 40,000 के आसपास आपको बताया था कि वैकेंट सीट हैं, तो हालांकि उतना तो ऐड कभी नहीं होगी, सरकार एक ही बार में सबका, सबको एम्प्लॉयमेंट नहीं देगी। सारा वैकेंट सीट अगर वो फुलफिल कर ले तो फिर नेक्स्ट ईयर के लिए क्या बचेगा। तो इसलिए तो अगर वो, लेकिन फिर भी फाइव, पाँच हज़ार से सात हज़ार यानी कि five thousand to seven thousand के आसपास आपकी वैकेंसीज ऐड जरूर होगी। तो अगर प्रीलिम्स से रिजल्ट से पहले अगर ऐड हो जाती है तो 70 के से नीचे भी कटअप जा सकती है, ये हमेशा दिमाग में रखें। और मैक्सिमम चांसेस हैं कि हो सकता है कि विद इन सेवन डेज आपकी वैकेंसीज ऐड हो जाए। जैसे ही ऐड होती है, अगर वैसा कुछ इन्फॉर्मेशन आता है तो आप लोग के साथ शेयर करूंगा। और मैं बताना चाहूँगा तो 70 प्लस जिनका भी अटेम्प्ट है वो डेफिनेटली आप तैयारी करें और उन बातों में ना रहें कि किसी ने 85 अटेम्प्ट किया, 85 अटेम्प्ट किया, किसी ने 90 अटेम्प्ट किया। एक्यूरेसी मैटर्स, ये हमेशा से मैं कहता आ रहा हूँ कि अगर आपकी एक्यूरेसी अच्छी है तो आपका सिलेक्शन पक्का है। तो आप 70 प्लस 72 प्लस अगर आपने अटेम्प्ट किया है तो भी आप डेफिनेटली मेंस की तैयारी करिए। और SECTIONAL CUTOFF की अगर मैं बात करूं तो इंग्लिश की जो SECTIONAL CUTOFF IBPS में SECTIONAL CUTOFF देखने को मिलती है, एसबीआई में देखने को नहीं मिलती। तो SECTIONAL CUTOFF की अगर मैं बात करूं तो इंग्लिश 6 से 9 के बीच में आपको देखने को मिलेगा। हो सकता है 7 या 7.25 आपको इंग्लिश को देखने को मिले SECTIONAL CUTOFF। मैथ्स की बात करूं तो 11 से 13 यानी कि 11 से 13 के बीच में आपको SECTIONAL CUTOFF देखने को मिलेगी। और रीजनिंग में थोड़ा सा 12 से 15 दोनों सब्जेक्ट के कंपैरिजन में इसका SECTIONAL CUTOFF थोड़ा हाई ही रहता है, तो 12 से 15 के बीच में आपको इसका SECTIONAL CUTOFF देखने को मिलेगा। इंग्लिश 6 से 9, मैथ्स 11 से 13 और रीजनिंग 12 टू 15, यानी कि इनके आसपास 6 से 9 के बीच में आपको इंग्लिश की देखने को मिल जाएगी, मैथ्स की 11 से 2 13 के बीच में और रीजनिंग की 12 से फिफ्टीन के बीच में, ठीक है। तो आपको दिमाग में रखना है, अगर आपके, आपको लग रहा है कि इंग्लिश की एक्यूरेसी अच्छी नहीं है, अगर आप सिक्सटी नाइन भी नंबर आ रहे हैं तो आप एकदम सेफ जोन में हैं, आपका कोई टेंशन नहीं है, आपको लेनी है। अब नेक्स्ट बात करूं रिजल्ट की। जी हाँ, रिजल्ट जो है आपको 31 दिसंबर को आने के काफ़ी चांसेस हैं और चूँकि MAINS DATE 22 जनवरी को है, ये कंफर्म डेट है, आप इसको मान के चलें कि इसी दिन आपके मेंस होने हैं। तो और अगर इकतीस, लेकिन मेरा आ, मानना है, मेरा अपना आ, जितना अनुभव है उसमें इकतीस दिसंबर को रिजल्ट काफ़ी कम चांसेस हैं कि वो दे दे, दे दे तो अच्छा है, क्योंकि वो 18 से 19 दिन से ज़्यादा टाइम नहीं देता IBPS CLERK स्पेशली। पीओ तो टाइम देता है twenty five twenty six days, लेकिन वो टाइम नहीं देता, 18 से 19 दिन देता है बस। तो इसलिए या तो 31 दिसंबर या 4 जनवरी तक आपके इसके जो रिजल्ट हैं वो आपको देखने को ज़रूर मिलेंगे। तो RESULT DATE याद रखें, या तो 31 दिसंबर को आने के काफ़ी चांसेस हैं, या 4 जनवरी से पहले या 4 जनवरी को आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन इससे ज़्यादा आपको टाइम, इससे आगे फिर डेट नहीं जाएगा। MAINS DATE 22 जनवरी को अगर सब कुछ ठीक रहा, कोविड वगैरह का, ओमिक्रॉन का कुछ वैसा नहीं देखने को मिला, तो 22 जनवरी को इसके जो डेट है वो फिक्स्ड है और IBPS CLERK 22 जनवरी को मेंस अपने कंडक्ट करवाने जा रहा है। तो I hope आप लोगों के सारे डाउट्स क्लियर हो गए हो और आप लोगों को ये सेशन काफ़ी अच्छा लगा हो तो दबा के शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसी तरह अपडेट के लिए हमारे साथ बने रहें। Thank you for watching, keep watching our videos.